अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ झटपट से बन जाने वाला नाश्ता सूजी एंड pohe का। आप लोगों ने अगर ये ट्राई नहीं किया है तो ज़रूर ट्राई करना एक बार। ये बहुत healthy होता है, आप अपने छोटे बच्चे को भी बनाकर दे सकते हो। सो चलिए वीडियो को फटाफट से स्टार्ट कर लेते हैं। हमें ले लेना है दो चम्मच सूजी, दो चम्मच दही। हमें उसे ढक कर रख देना है, सूजी फूल जाए वहाँ तक के लिए। हमें एक साइड ले लेना है दो चम्मच पोहा। इसको हम वॉश करके इसका सारा पानी निकाल देंगे। इसे हमें दो बार वॉश करना है अच्छे तरीके से। इसका पानी निकालने के बाद इसे थोड़ी देर रख देंगे एंड जो सूजी हमारी फूल चुकी थी उसमें डाल देना है थोड़ा स्वाद अनुसार नमक एंड उसमें डाल देंगे हम पोहा एंड इसमें हमें बारीक कटी हुई धनिया, बारीक कटी हुई हरी मिर्ची डाल देना है। थोड़ा सा चाट मसाला डाल देंगे एंड गार्लिक पाउडर डाल देंगे। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हो या फिर लहसुन को मिक्सर में पीस करके डाल सकते हो। इसे अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। हमें टिक्की जैसा इसको छोटा छोटा सा बना लेना है। मैंने इसे एक प्लेट में ले ली थी बनाकर सारा एंड इसे हमें अब स्टीम करना है। यहाँ पर पहले मैंने कटोरे में ली थी बट मुझे वो थोड़ा छोटा लग रहा था इसलिए मैंने प्लेट में ले ली हूँ। मेरे पास स्टीमर नहीं था, इसके लिए मैंने कढ़ाई में पानी लेकर उसमें स्टैंड रखकर फिर मैंने प्लेट को रख दी थी। इसे तकरीबन हमें 10 मिनट तक स्टीम करना है। उसी कढ़ाई को मैंने वॉश करके उसमें ले ली हूँ एक चम्मच तेल, उसमें डाल देंगे राई, तिल एंड कड़ी पत्ता। फिर हमने जो बॉल्स बनाकर रखे थे उसे हम इसमें डाल देंगे, प्रॉपरली मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा इसमें चिली फ्लेक्स भी मैंने ऐड कर दी थी, इससे बहुत ही टेस्ट अच्छा आता है। यहाँ पर हम एक साइड चटनी की तैयारी कर लेंगे, जिसमें मैंने ली थी धनिया, पुदीना, हरी मिर्ची, लहसुन, काजू एंड स्वाद अनुसार नमक, थोड़ा सा ज़ीरा एंड तीन चम्मच दही। मेरे पास इमली की चटनी ख़त्म हो गई थी, इसके लिए मैं ग्रीन चटनी बना रही हूँ। इसे हमें पीस लेना है मिक्सर में डालकर एंड बस ये बनकर रेडी है हमारा यम्मी सा healthy सा नाश्ता। बहुत ही testy लगता है, आप अपने छोटे बच्चों को भी बना कर दे सकते हो। ये तीखा भी इतना नहीं लगता है एंड आप इसे तीखा रखना चाहे तो तीखा भी रख सकते हो, आपकी मर्ज़ी है। आप लोग के मुझे कमेंट में बताना ट्राई करके। सो video एंड recipe अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब।